Hello friends, welcome in my youtube channel radiology technical. Friends, आज का हमारा टॉपिक है skull AP view x-ray और skull lateral view x-ray positioning. Friends, आज के वीडियो में हम जानेंगे कि स्कल का एपी व्यू और स्कल का Lateral View क्यों करते हैं, मतलब इसके Indication, patient preparation, पेशेंट की position, central ray, collimation, cassette size और Exposure factor के बारे में details में जानेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और radiology technical चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो आइए जानते हैं स्कल एपी और Lateral View के बारे में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में सबसे पहले अपन skull AP view x-ray के बारे में जानते हैं। फ्रेंड्स, इस व्यू को अपन फ्रंटो ऑक्सीपिटल व्यू भी कहते हैं। फ्रेंड्स, बीआरटी और डीआरटी दोनों के लिए स्कल रेडियोग्राफी बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो फ्रेंड्स, आप स्कल की रेडियोग्राफी को थोड़ा ध्यान से समझें, क्योंकि स्कल की रेडियोग्राफी मोस्टली एग्जाम में पूछी जाती है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले अपन स्कल AP व्यू के Indication के बारे में जानते हैं। फर्स्ट नंबर है suspected fracture skull and facial bones, मतलब स्कल और फेशियल बोन में कोई सस्पेक्टेड फ्रैक्चर होने पर। सेकंड है demonstrate the orbits and frontal bone, मतलब फ्रंटल बोन और ऑर्बिट्स बोन को डेमोस्ट्रेट करने के लिए। थर्ड नंबर है डीकैल्सिफिकेशन इन द स्कल, मतलब स्कल बोन का डीकैल्सिफिकेशन देखने के लिए, मतलब कई बार स्कल की बोन में कैल्शियम की कमी हो जाती है, तो इसे देखने के लिए भी स्कल का एपी व्यू x-ray करते हैं। फोर नंबर है डिफॉर्मिटीज इन द स्कल, मतलब स्कल की बोन में कोई विकृति होने पर। Infection of the bones of the skull, मतलब स्कल और फेस की बोन में किसी प्रकार का इंफेक्शन होने पर। लास्ट है pathologies of the frontal sinus and ethmoid sinus, मतलब फ्रंटल साइनस और इथमोइड साइनस की पैथोलॉजीज को देखने के लिए भी स्कल का एपी व्यू x-ray करते हैं। फ्रेंड्स, इस डायग्राम में आप देख सकते हैं कि यह हमारा स्कल होता है और यह हमारा फेस होता है। फ्रेंड्स, आप सभी को पता है कि हम किसी भी बॉडी पार्ट का एक्सरे करते हैं तो उसकी एनाटॉमी के बारे में जानना हमारा बहुत ज़रूरी होता है। तो फ्रेंड्स, स्कल रेडियोग्राफी के लिए स्कल की एनाटॉमी का वीडियो मैंने एक अलग से बना रखा है, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। उस लिंक पर जाकर आप वीडियो देख सकते हैं। अब Contraindication के बारे में जानते हैं। सस्पेक्टेड प्रेगनेंसी, मतलब अगर किसी फीमेल पेशेंट को प्रेगनेंसी है तो उसकी रेडियोग्राफी नहीं करते हैं। फ्रेंड्स, कई बार क्या होता है कि फीमेल पेशेंट का स्कल रेडियोग्राफी करना भी बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि कई बार फ्रैक्चर हो जाता है तो अपन एक्सरे करते हैं। तो उस पेशेंट के लिए पेशेंट के गोनाड्स पर लेड शील्ड का यूज करके यह एक्सरे किया जाता है।
अब patient preparation के बारे में जानते हैं, मतलब इस व्यू के लिए पेशेंट को कैसे तैयार किया जाता है। All radio opaque and metal items should be removed from the area of examination. मतलब सभी प्रकार के रेडियो ओपेक और मेटल आइटम्स को एग्जामिनेशन एरिया से रिमूव कर देना चाहिए, जैसे hair clips, earrings and nose pins, क्योंकि इनसे एक्सरे में आर्टिफैक्ट बनता है। फ्रेंड्स, अब स्कल एपी व्यू की पेशेंट पोजीशन के बारे में जानते हैं। The patient lies supine position on the x-ray table. मतलब स्कल एपी व्यू के लिए पेशेंट को सबसे पहले एक्सरे टेबल पर सुपाइन पोजीशन मतलब पीठ के बल लेटाया जाता है। The patient faces the x-ray tube, मतलब जो पेशेंट का फेस होता है वह एक्सरे ट्यूब की तरफ होना चाहिए। Both arms and forearms are relaxed at the side, मतलब पेशेंट के दोनों आर्म्स और फोर आर्म्स पेशेंट के साइड में रिलैक्स्ड पोजीशन में सीधे रखने चाहिए। The neck is flexed, मतलब जो पेशेंट की गर्दन होती है वह चेस्ट की तरफ थोड़ी सी मुड़ी हुई होनी चाहिए। The orbitomeatal base line is perpendicular to the image receptor, मतलब पेशेंट की गर्दन को इतना फ्लेक्स्ड करना चाहिए कि जो ऑर्बिटोमीटल बेस लाइन होती है वह इमेज रिसेप्टर के परपेंडिकुलर मतलब इमेज रिसेप्टर के लंबवत हो जानी चाहिए। फ्रेंड्स, इस डायग्राम में आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यह हमारी ऑर्बिटोमीटल बेस लाइन होती है, तो यह लाइन इमेज रिसेप्टर के लंबवत या परपेंडिकुलर होनी चाहिए। फ्रेंड्स, स्कल में जितने भी लैंडमार्क या जितनी भी लाइनिंग होती है तो उसके बारे में आपको पता होना चाहिए, क्योंकि स्कल की रेडियोग्राफी उसके बिना आप नहीं सीख सकते। तो फ्रेंड्स, अपन ने प्रीवियस वीडियो में स्कल के लैंडमार्किंग और इसकी लाइनिंग के बारे में बात की थी, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उस लिंक पर जाकर आप वीडियो देख सकते हैं। The median sagittal plane should parallel to the image receptor, मतलब पेशेंट का median sagittal plane image receptor के पैरेलल होना चाहिए। The patient head is supported to makes him immobilise, मतलब पेशेंट को एक जगह स्थिर करने के लिए उसके सिर को सपोर्ट भी दिया जाता है। इस डायग्राम में आप देख सकते हैं कि इस प्रकार पेशेंट सीधा सुपाइन पोजीशन में लेटा होता है और पेशेंट का जो फेस होता है वह इस एक्सरे ट्यूब की तरफ होता है और पेशेंट की जो यह ऑर्बिटोमीटल बेस लाइन होती है वह इमेज रिसेप्टर के परपेंडिकुलर होती है। अब Central ray की बात करते हैं, मतलब एक्सरे बीम का सेंटरिंग पॉइंट कहाँ होना चाहिए। The vertical ray beam is used, मतलब स्कल एपी व्यू में वर्टिकल एक्सरे बीम का यूज किया जाता है।
Centred to the base line and over the glabella. मतलब स्कल एपी व्यू में एक्सरे बीम का सेंटरिंग पॉइंट बेस लाइन और ग्लेबेला के ऊपर दिया जाता है। सुपेरियर टू द नेजियन। इस डायग्राम में आप देख सकते हैं कि यहाँ पर नेजियन पॉइंट होता है, इसी पॉइंट पर एक्सरे बीम का सेंटरिंग पॉइंट दिया जाता है। इस सेकंड वाले डायग्राम में भी आप देख सकते हैं कि जो एक्सरे बीम होती है वह फ्रंटल बोन से इंटर होकर ऑक्सीपिटल बोन की तरफ एग्जिट होती है। अब gonadal शील्डिंग की बात करते हैं। Place lead shields over patient to shields gonads. मतलब पेशेंट के गोनाड्स को स्कैटर रेडिएशन से बचाने के लिए पेशेंट के गोनाड्स पर लेड शील्ड्स लगाया जाता है। अब collimation के बारे में जानते हैं। Outer margins of skull superior to the vertex and inferior to the mandible. मतलब स्कल की जो आउटर मार्जिन्स होती है वह इस collimation में इंक्लूड होनी चाहिए और जो स्कल का वर्टेक्स होता है वहां से लेकर मैंडिबल भी इंक्लूड होना चाहिए। नेक्स्ट है इमेज रिसेप्टर साइज या cassette size. Friends, स्कल के एपी व्यू में अपन टेन इंटू ट्वेल्व इंच का इमेज रिसेप्टर यूज करते हैं। नेक्स्ट है ओरिएंटेशन ऑफ इमेज रिसेप्टर। यह पोर्ट्रेट होना चाहिए और इसमें सिंगल प्रोजेक्शन ही लिया जाता है। नेक्स्ट है marker. Place right and left appropriate marker on the cassette. मतलब स्कल के राइट या लेफ्ट साइड इमेज रिसेप्टर पर Marker लगाना चाहिए। नेक्स्ट है Exposure factor. Friends, स्कल के एपी व्यू में 70 से 80 केवीपी और 50 से 60 एमएस का यूज किया जाता है। और फ्रेंड्स, जो Exposure factor होते हैं वह बॉडी पार्ट की थिकनेस और Intensifying screen की स्पीड पर भी डिपेंड करते हैं। नेक्स्ट है FFD, यह 100 सेंटीमीटर होनी चाहिए। नेक्स्ट है बक्की या ग्रिड। फ्रेंड्स, इस व्यू के लिए बक्की की रिक्वायरमेंट होती है। इस इमेज में आप देख सकते हैं यह जो एक्सरे है यह हमें स्कल एपी व्यू में प्राप्त होता है। फ्रेंड्स, अब हम स्कल के Lateral View के बारे में जानते हैं। सबसे पहले इस व्यू की पेशेंट पोजीशन के बारे में जानते हैं। द पेशेंट स्टैंड्स और sits with facing the vertical image receptor. मतलब इसका Lateral View के लिए सबसे पहले पेशेंट को इमेज रिसेप्टर के पास में या तो बैठाया दिया जाता है या फिर खड़ा किया जाता है, और जो पेशेंट का फेस होता है वह वर्टिकल इमेज रिसेप्टर की तरफ होता है। The head is rotated so the median sagittal plane should parallel to the image receptor. मतलब पेशेंट के हेड या स्कल को राइट या लेफ्ट साइड रोटेट किया जाता है।
और स्कल को इतना रोटेट करना चाहिए कि जो स्कल का मीडियन सेजिटल प्लेन होता है वह इमेज रिसेप्टर के पैरेलल हो जाए, मतलब स्कल इमेज रिसेप्टर के समांतर हो जाए। The chin should be little elevated so that head is in lateral position. मतलब पेशेंट का चिन या पेशेंट की ठुड्डी थोड़ी सी ऊंची होनी चाहिए ताकि पेशेंट का हेड प्रॉपर lateral position में हो जाए। फ्रेंड्स, इस डायग्राम में आप देख सकते हैं कि स्कल के लेटरल व्यू के लिए इस प्रकार पेशेंट की प्रॉपर पोजीशन होनी चाहिए। The inter orbital line should perpendicular to the image receptor. मतलब जो स्कल की इंटर ऑर्बिटल लाइन होती है वह इमेज रिसेप्टर के परपेंडिकुलर होनी चाहिए। फ्रेंड्स, इस डायग्राम में आप देख सकते हैं कि यह एक्सटर्नल अकास्टिक मीटस से इन ऑर्बिट के लोअर बॉर्डर तक जो लाइन बनती है उसे अपन इंटर ऑर्बिटल लाइन कहते हैं।
The cassette upper edge is kept two inch above the base of the skull. मतलब कैसेट का जो अपर बॉर्डर होता है वह स्कल के बेस से दो इंच ऊपर रखा जाता है। अब Central ray की बात करते हैं, मतलब स्कल के लेटरल व्यू में एक्सरे बीम का सेंटरिंग पॉइंट कहाँ होना चाहिए। The vertical x-ray beam is used, मतलब इसमें वर्टिकल एक्सरे बीम का यूज किया जाता है। Centered over the mid point between the glabella and the external occipital protuberance, 2 inch above the external acoustic meatus.
मतलब स्कल के लेटरल व्यू में एक्सरे बीम का सेंटरिंग पॉइंट ग्लेबेला और एक्सटर्नल ऑक्सीपिटल प्रोट्यूबरेंस के मिड पॉइंट पर दिया जाता है, या फिर जो हमारा एक्सटर्नल अकास्टिक मीटस होता है उससे दो इंच ऊपर दिया जाता है।
इस डायग्राम में आप देख सकते हैं कि इस पॉइंट पर एक्सरे बीम का सेंटरिंग पॉइंट दिया जाता है।
इस डायग्राम में भी आप देख सकते हैं कि जो एक्सरे बीम होती है वह इस पॉइंट से इंटर होकर इस पॉइंट से एग्जिट होती है और डिटेक्टर तक पहुंचती है।
तो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक यही कंप्लीट होता है। फ्रेंड्स, अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और radiology technical चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।